नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंजेक्शन लगाते ही अगर सपोज that कभी रिएक्शन हो जाता है तो उसमें क्या किया जाता है, कौन सा मेडिसिन लिया जाता है, कौन सा इंजेक्शन लिया जाता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, कुछ कुछ मेडिसिन है जिसको लगाने के बाद रिएक्शन हो ही जाता है किस कभी ना कभी। ऐसे सपोज that होता नहीं है, लेकिन कभी अगर ऐसा हो गया इन केस तो जान भी जाने का खतरा होता है। तो उस समय क्या किया जाता है और कौन सा इंजेक्शन ज़्यादातर रिएक्शन करता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। उसके सिम्टम्स को देखेंगे, उसके ट्रीटमेंट को देखेंगे कि आखिर उसको ठीक कैसे किया जाए, उसके बाद इसके PDF को कैसे मिलेगा आप तक, इसको भी हम आपको बता देंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सपोज that अगर आप किसी को इंजेक्शन दे रहे हैं तो हो सकता है कि वहाँ पे रिएक्शन करेगा, तो हो वो कौन कौन सा इंजेक्शन है, तो यहाँ पे देख रहे हैं ये सेफ्ट्रियाजोन है जो कि एक मोनोसेफ के नाम से अवेलेबल होता है मार्केट में, या फिर अमीकासिन है, ये जो आप देख रहे हैं ये अमीकासिन है, इससे भी रिएक्शन होता है। उसके बाद जो है एम बी आई है, एम बी आई का भी रिएक्शन देखा गया है बहुत बार। और अगला जो है क्लेवम है, क्लेवम जो है एक एंटीबायोटिक है जिसका एमोक्सिसिलिन और पोटेशियम क्लोवलेनेट मिला होता है, ये भी जो है ये भी रिएक्शन करता है तो बहुत त्राहिमाम मचा देता है। और अगला जो है विटकोफॉल, ये भी एक इंजेक्शन है जो कि आयरन फॉलिक एसिड का है, ये भी बहुत रिएक्शन करता है। तो ये सभी इंजेक्शन है, अगर आप किसी को दे रहे हैं और रिएक्शन कर गया तो आप क्या कर सकते हैं और क्या साइन एंड सिम्टम्स होता है। तो देखिए, सबसे पहले तो अगर इंजेक्शन दे रहे हैं और रिएक्शन कर गया तो कुछ ऐसा हुआ कि आपका जो कलर है वो चेंज हो जाता है, ऐसा कुछ होगा और आपको पता चल जाएगा कि हाँ रिएक्शन कर गया। तो रिएक्शन कर गया तो आप कैसे पता चला लगा सकते हैं, तो देखिए उसका साइन एंड सिम्टम्स कुछ होता है, तो वहाँ पे होगा कि आपको स्किन रिएक्शन करेगा। तो स्किन रिएक्शन में क्या होता है, तो वहाँ पे हो सकता है रैशेस पड़ सकते हैं, उस पर चकत्ते चकत्ते हो सकते हैं, या फिर ईचिंग हो सकता है, खुजली हो सकता है, या फिर रेडनेस हो सकता है, लाल लाल हो जाएगा, या फिर कुछ इस प्रकार का जो देख रहे हैं आप स्वेलिंग फूल जाएगा। तो ऐसा कुछ हो सकता है स्किन रिएक्शन में हो सकता है। रिस्पायरेटरी सिम्टम्स भी अलग अलग प्रकार का शो होने लगे, उसको सांस लेने में डिफ़िकल्टी हो या फिर हफनी बढ़ जाए, ये सभी समस्याएं हो सकती हैं। तो ऐसा कुछ होगा। उसके बाद फिर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जो है उसमें कुछ एबनॉर्मल जैसे सिम्टम्स शो होने लगे हैं, तब आपको लगेगा कि नहीं ये मेडिसिन जो है वो रिएक्शन किया है। उसके बाद उसका बीपी जो है वो लो हो जाएगा, हो सकता है बीपी लो होने लगे, तो उस समय भी देखा जाता है कि हाँ इसका साइन एंड सिम्टम्स कुछ इस प्रकार का है। उसके बाद देखा जाता है लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस, जैसे कुछ याद न रहना, कुछ भूल जाना, ऐसी समस्याएं हो सकती हैं। तो उसके बाद फिर डाइजीनेस या चक्कर आने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। तो ऐसा कुछ अगर सिम्टम्स होता है तो समझिए कि वो मेडिसिन का रिएक्शन है, अगर आप उस समय इंजेक्शन दिए थे तो। कारण के लिए क्या किया जाता है, तो क्या किया जाता है, तो यहाँ पर कुछ मेडिसिन लिया जाता है। आपने कभी ना कभी सुना होगा कि अगर कोई दवाई रिएक्शन कर गया है तो उस समय एविल और डेक्सोना मिला कर दिया जाता है। तो ये बात सही है कि बहुत अच्छा काम करता है ये, लेकिन उसके साथ और भी बहुत सारे इंजेक्शन होते हैं जिसको भी दिया जाता है। जैसे इंजेक्शन एविल और डेक्सोना तो देना ही देना होता है, अगर इससे कंट्रोल हो जाता है दस मिनट पंद्रह मिनट के बाद नॉर्मल हो जाता है तो फिर ठीक है, अगर नहीं होता तो इसके बाद जो है प्राइमाकॉट जो होता है 200 हंड्रेड एम जी के स्ट्रेंथ में या फिर हंड्रेड एम जी के भी स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, तो उसको दो बार करके दे दीजिए। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं ये हंड्रेड है तो हंड्रेड एम जी के स्ट्रेंथ में है तो इसको 200 करके दिया जाता है। तो समझिए कि एक एडल्ट आदमी को 200 दिया जाता है तो उससे भी कंट्रोल हो जाता है। ये सीवियर जब रिएक्शन हो जाता है तब यूज़ किया जाता है, वैसे इसका यूज़ नहीं किया जाता। उसके बाद सांस लेने में अगर प्रॉब्लम है तो डेरीफाइलिन का भी यूज़ किया जाता है। अगर सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है तो फटाक से इंजेक्शन दिया जाता है डेरीफाइलिन को, जिससे कि सांस लेने में परेशानी ना हो पेशेंट को। उसके बाद अगर उल्टी हो रहा हो, वोमिटिंग हो रहा हो, तो उस समय इमसेट का यूज़ किया जाता है। ये इंजेक्शन जो है ऑन्डेनसेट्रॉन के नाम से अवेलेबल होता है मार्केट में, तो इसका यूज़ किया जाता है। कुछ इस प्रकार का देख रहे हैं, ऐसा होता है, तो इसका यूज़ किया जाता है। और उसके साथ साथ अगर और भी कंडीशन ख़राब है तो एड्रेनालिन का यूज़ किया जाता है। ये सभी जो इंजेक्शन है ये बहुत ही हैवी रिएक्शन जब कर जाता है तब दिया जाता है। एड्रेनालिन देखिए ये बहुत ही सीवियर कंडीशन में दिया जाता है, ऐसे इस इंजेक्शन को यूज़ नहीं किया जाता। ये एड्रेनालिन जो है इसको दिया कितना जाता है एडल्ट आदमी में, तो ये जो है 0.5 एम एल दिया जाता है और इसका अंतराल जो होता है 10 मिनट के अंदर में अगर पेशेंट रिकवरी हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होता है 10 मिनट के अंदर में तो फिर दोबारा उसको यूज़ किया जाता है। ये एड्रेनालिन बहुत ही हैवी इंजेक्शन जब बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब होता है पेशेंट का तब यूज़ किया जाता है। मतलब कि ये अगर इससे ठीक हुआ तो ठीक हुआ, नहीं तो फिर टिकट कटा हुआ, ऐसे इसको माना जाता है इस इंजेक्शन को। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। और अगला जो है एन एस है। देखिए एन एस का यूज़ कब किया जाता है, जब बीपी लो हो जाता है तब इसका यूज़ फुल फ्लो रेट में एक हज़ार एम एल का होता है, वन थाउजेंड एम एल का जो बॉटल होता है उसको यूज़ किया जाता है और फुल फ्लो में चलाया जाता है ताकि बीपी जो है वो नॉर्मल हो जाए। तो ये सभी इंजेक्शन जो है जैसे एबिल हो गया या फिर प्राइमाकॉट हो गया, जिसका कॉम्पोजिशन प्राइमाकॉट का जो होता है वो हाइड्रोकॉर्टिसोन सोडियम सक्सिनेट इंजेक्शन होता है। अब ये हंड्रेड एम जी में भी अवेलेबल होता है, hundred M L hundred M G में भी अवेलेबल होता है और टू हंड्रेड एम जी में भी अवेलेबल अवेलेबल होता है। तो इसको जैसा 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 पेशेंट है उसके हिसाब से दिया जाता है। और यहाँ पे देख रहे हैं डेरीफाइलिन है, इमसेट है, एड्रेनालिन है और एन एस है। ये सभी जो इंजेक्शन है, अगर आप किसी को इंजेक्शन देते हैं या फिर आप प्रैक्टिशनर हैं तो ये सभी इंजेक्शन आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। कब किसका हालत ख़राब हो जाए ये कोई नहीं जानता, तो ऐसा कुछ होता है। और सबसे पहले सेफ्टी का अगर बात करें, प्रिकॉशन क्या रखा जा, जाता है, तो देखिए जब भी आप किसी को एंटीबायोटिक दे रहे हैं या फिर कोई भी इंजेक्शन दे रहे हैं तो उस समय उनसे पूछ लीजिए कि ये इंजेक्शन आपको पड़ा है कभी। अगर नहीं पड़ा है तो एक टेस्ट कर लीजिएगा। टेस्ट क्या होता है, ये ए एस टी टेस्ट होता है। ये जनरली कर ही के देना चाहिए। कोई भी एंटीबायोटिक दे रहे हैं जैसे मोनोसेफ दे रहे हैं, सेफ्ट्रियाजोन जिसे बोलते हैं, या फिर मीकासिन दे रहे हैं, या फिर कोई विटकोफॉल जिसको बोलें, अगर वो सभी इंजेक्शन दे रहे हैं, एम दे रहे हैं, तो ये देखिए पहले पूछ लीजिए कि ये चला है आपको। अगर नहीं चला है तो एक टेस्ट होता है जिसको ए एस टी टेस्ट कहा जाता है। उसको क्या करना होता है कि एक पतले से नीडल से सब क्यूटेनियस डाला जाता है आपके चमड़ी के पास, वहाँ डाल के और चेक किया जाता है। दस मिनट के अंदर में देखा जाता है कि किसी प्रकार का रिएक्शन होता है उनको, तो इंजेक्शन को नहीं देना चाहिए। अगर नहीं होता है, रेड रेड नहीं होता है या फिर इचिंग नहीं होता है, तब फिर समझिए कि नहीं ये सक्सेसफुल है, ये लेने के लिए अवेलेबल है, तो इनको फिर दे सकते हैं इंजेक्शन। जो रिएक्शन ना करे वो, अगर जो इंजेक्शन है वो रिएक्शन कर जाता है तो फिर उस इंजेक्शन को उनमें नहीं देना, नहीं तो उनका हालत ख़राब हो सकता है। तो ऐसा कुछ टेस्ट करके दिया जा सकता है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। अगर इसका PDF लेना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए आप हमारे इस नंबर पे व्हाट्सअप कीजिएगा, लिखिएगा hi I want to join this group, तो आपको एक लिंक आएगा, उस लिंक पे कुछ पेमेंट करना पड़ता है और आप सारे वीडियोस के PDF को एक्सेस कर सकते हैं। वो कैसे, तो एक लिंक आएगा, उस लिंक पे क्लिक कीजिएगा तो आप टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाइएगा। वहाँ पे सारे वीडियोस का PDF अवेलेबल है, जब तक आप जितना आप हमारे वीडियोस में देख रहे हैं। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक जय हिंद दोस्तों।